हेलो गाइस तो आज हम बना रहे हैं गोभी और आलू की सब्ज़ी। तो हम एक यूनिक तरीके से बनाएँगे। आप देख सकते हैं मैंने इस तरह के छोटे छोटे पीसेस में गोभी को और आलू को कट कर लिया है। और अब मैंने खाली टोपिया लिया है, इसके अंदर मैंने ये आलू और गोभी के पीसेस को डाल दिया है। और अब इसके अंदर करीब ढाई सौ ग्राम पानी डाल रही हूँ मैं, यानी कि एक गिलास। हमें पानी इतना ही ले, लेना है कि ये सब्ज़ी अच्छे से voil हो जाए, यानी अच्छे से उबल जाए और उसमें पानी बहुत कम बचे। तो मैंने आधा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी या फिर दो चुटकी हल्दी कह सकते हैं आप, इसे ढक दीजिए। और अब गैस का फ्लेम को कर देती हूँ ऑन और मैं इसे करीब पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाऊँगी। तो ये देखिए, तब तक मैं बाकी की तैयारी कर लेती हूँ। ये दस से बारह मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको छील लिया है और इसको इस तरह से लेते हैं। और इसे रफली इस तरह के छोटे ये छोटे छोटे प्याज हैं तो मैंने इस तरह के चार चार पीसेस में प्याज को कट कर लिया है। तो एक मैंने बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, आपका मीडियम साइज़ के हैं तो दो टमाटर ले सकते हैं। मैंने इसको इस तरह रफली काट लिया है। अब करीब एक से डेढ़ इंच मैंने ली है अदरक, इसे भी इस तरह से काट लेते हैं। और अब इसे मिक्सी जार में, ये मिक्सी जार लिया और मैंने इसमें डाल के इसे पीस लेते हैं हम। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ करीब चार चम्मच दही। तो आपके अगर आपके पास है दही तो आप ज़रूर लेना, और खट्टी दही नहीं लेनी है, हमें ताज़ी दही लेनी है। तो ये देखिए मैंने मिक्सी जार में इसे पीस लिया है, बिल्कुल पेस्ट बना लिया है। जो मिक्सी जार में बाकी पेस्ट बचा है इसे भी निकाल लेते हैं, और जो मिक्सी जार में बचेगा उसे भी थोड़ा पानी डाल के हम डालेंगे, बाद में यूज करेंगे। तो देख सकते हैं आप बीस मिनट हो चुकी हैं और देखिए सब्ज़ी अच्छे से गल चुकी है, बिल्कुल अच्छे से हंड्रेड परसेंट पक चुकी है ये। अब मैंने एक कढ़ाई ली है और इस कढ़ाई के अंदर करीब दो से तीन चम्मच ऑयल डाल दिया है। इसके अंदर ये दिख नहीं रहा। और अब मैंने एक चम्मच ले लिया है जीरा, दो तेज़ पत्ते और करीब एक इंच, एक से डेढ़ इंच अदरक, सॉरी गाइस, दालचीनी का टुकड़ा। और अब जो मैंने मसाले का पेस्ट पीसा था इसे डाल देते हैं, एक बार हिला देते हैं और बाकी बचा हुआ पेस्ट भी सारा डाल देते हैं इसके अंदर। ये देखिए इस तरह से सारा पेस्ट को डाल देते हैं। मसाला जब तक कि ये पेस्ट है जो मसाले को यानी ऑयल को ना छोड़ दे तब तक हमें इसे पकाना है। इसके कच्चापन निकलने तक हमें इसे पकाना है। तो इसे पकाने में करीब तीन से चार मिनट आराम से लग जाएँगी। तो इस तरह से तीन से चार मिनट मैंने इस तरह से हिलाते हुए पकाया। तो आप देख सकते हैं, देखिए मसाला, मसाले से ऑयल अलग होने लगा है। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा देखिए मसाले से ऑयल अलग होने लगा है। करीब एक मिनट और पका लेते हैं। तो देखिए अच्छे से पक के तैयार हो चुका है इस तरह से।
तो ये देखिए बिल्कुल मसाले ने ऑयल को छोड़ दिया है। अब ले लेते हैं कुछ मसाले। तो करीब मैंने एक चम्मच ली है भर के लाल मिर्ची, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच ले रहे हैं हल्दी पाउडर, क्योंकि हल्दी पाउडर हमने पहले भी डाला था। और एक आधा चम्मच नमक लिया है, आप नमक आप स्वाद के अनुसार लें। और मैंने आधा चम्मच से थोड़ी सी कम ली है काली मिर्च पाउडर। और नमक आप स्वाद के अनुसार लें, क्योंकि हमें नमक जो है गोभी को voil किया था उस टाइम भी डाला था, तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। और जो गोभी के अंदर पानी बचा है वो भी इसके अंदर ही डालने वाले हैं, तो यानी कि वो नमक पूरा उसी के अंदर है। तो ये देखिए मसाले का कलर देखिए कितना अच्छा आया है। तो अब मैं जो गोभी को voil करके रखा था, अब मैं वो गोभी को इसके अंदर डाल रही हूँ। और जो उसके पानी है उसमें भी साथ में डाल देती हूँ। बिल्कुल थोड़ा सा पानी बचा है, करीब दो चम्मच पानी आप देख सकते हैं, इतना ही पानी बचा था। और इसी तरह से हमें पानी लेना है गोभी और आलू को voil करते हुए। तो आप देख सकते हैं इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब जो मैंने मिक्सी जार में मसाला पीसा था ना, उसमें से करीब दो से तीन चम्मच पानी डाल के हम उस पानी को भी डाल देते हैं, क्योंकि ये मसाला वेस्ट नहीं जाएगा इसीलिए। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और ढक के करीब पाँच से छः मिनट के लिए पका लेते हैं। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। तो ये देखिए करीब पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। तो सब्ज़ी बिल्कुल पक के तैयार हो चुकी है। सब्ज़ी यानी पकी हुई तो पहले से ही थी, अच्छे से पक के तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अगर आपके पास है तो हरा धनिया ज़रूर डालें इसके अंदर। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, हो सके उतना शेयर करें दोस्तों और रिश्तेदारों में, और कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव हमारे साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए देखिए परोस लिया है मैंने सब्ज़ी को। तो आप देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है, खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसकी खुशबू तो इतनी लाजवाब है। तो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।